हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे अपना photo या फिर किसी तरह के इमेजेस वगैरह को गूगल पे कैसे अपलोड करते हैं। क्या ऐसा कोई पर्सनली वेबसाइट है जिस पे हम इमेजेस को, photos वगैरह को अपलोड करें और डायरेक्टली वो गूगल सर्च में चला जाए? तो बिल्कुल भी नहीं, ऐसा कोई स्पेशल कोई वेबसाइट नहीं बना है जहाँ पे आप अपना photo अपलोड करोगे और डायरेक्टली किसी गूगल के साइट पे यानी कि डायरेक्टली गूगल सर्च में वो चला जाए। लेकिन हाँ, अगर आप इंटरनेट पे कहीं भी पब्लिकली photos अपलोड करते हो, जैसे कि किसी सोशल नेटवर्किंग साइट जैसे कि फेसबुक, ट्विटर या फिर लिंक्डइन वगैरह पे जब भी आप photos पब्लिकली शेयर करते हो तो सभी photo गूगल और सर्च इंजन में चला जाता है। यानी कि जब गूगल में उस तरह के photos वगैरह को सर्च करोगे तो डायरेक्टली गूगल में किसी वेबसाइट से डायरेक्ट लेकर चला आता है। यानी कि किसी भी वेबसाइट पे जब हम photos को, इमेजेस वगैरह को पब्लिकली शेयर करते हैं, अपलोड करते हैं, तो सारे इमेजेस गूगल सर्च में चला आता है। जैसे कि आप किसी एक्टर के photos, जो कि बड़े-बड़े एक्टर होते हैं, उन एक्टर के photos को आप सर्च करते हो, बड़े-बड़े खिलाड़ियों को जैसे कि क्रिकेटर वगैरह के इमेजेस को सर्च करते हो, या फिर बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस वगैरह जैसे कि पीएम वगैरह के इमेजेस को आप सर्च करते हो और किसी भी कंट्री के पीएम को सर्च करते हो तो डायरेक्टली गूगल सर्च में ऊपर ही चलाता है। यानी कि वो कहीं ना कहीं वो इमेजेस इंटरनेट पे ही अपलोड हुए होते हैं। यानी कि इंटरनेट पे जो भी इमेजेस आप सर्च करते हो कहीं ना कहीं किसी न किसी वेबसाइट पे पब्लिकली अपलोड किए हुए इमेजेस होते हैं, पब्लिकली शेयर किए हुए इमेजेस होते हैं। जब भी आप किसी इमेजेस को, photos वगैरह को फेसबुक पे शेयर करते हो, अपना इमेजेस हो गया या फिर किसी तरह के इमेजेस वगैरह को एफ बी पे या फिर किसी भी वेबसाइट पे पब्लिकली शेयर करते हो, अपलोड करते हो, तो सारे इमेजेस गूगल सर्च में आते हैं। और ऐसा कोई भी वेबसाइट नहीं है, यानी कि पर्सनली ऐसा कोई भी वेबसाइट नहीं है जहाँ पे आप अपना इमेजेस या फिर किसी तरह के इमेजेस वगैरह को अपलोड करो और डायरेक्टली वो गूगल सर्च में चला जाए। लेकिन हाँ, इंटरनेट पे कहीं भी और किसी तरह के photos, इमेजेस वगैरह को शेयर करते हो, अपलोड करते हो, तो सारे इमेजेस अगर आपने पब्लिकली शेयर किया तो सारा इमेजेस वो गूगल सर्च में चला आता है। हाँ, अगर कंपटीशन बहुत तगड़ा हुआ तो हो सकता है कि वो सारे इमेजेस को आने में काफ़ी समय लग जाते हैं। कभी-कभी वो इमेजेस गूगल सर्च में काफ़ी नीचे रैंकिंग करता है। लेकिन हाँ, जैसे कि आप किसी एक्टर जैसे कि सलमान खान का इमेजेस को आप सर्च करते हो, photos वगैरह को सर्च करते हो, डायरेक्टली रैंक उसका ऊपर आता है, क्योंकि इंटरनेट पे बहुत सारे इमेजेस जो कि सलमान खान का बहुत सारे इमेजेस कई सारे वेबसाइट पे अपलोड होते हैं। तो जिस भी इमेजेस पे, जिस भी कीवर्ड पे कंपटीशन तगड़ा होगा, उस इमेजेस को रैंक करने में काफ़ी समय लग जाते हैं। तो हाँ, अगर आप किसी अपना इमेजेस, अपना photos वगैरह को कहीं भी अपलोड करते हो और चाहते हो कि आपका जो photo गूगल सर्च में आ जाए, तो कुछ समय भी लग सकते हैं, जैसे कि एक सप्ताह, दो सप्ताह, कभी-कभी एक महीना, एक साल तक लग जाते हैं। और कभी-कभी वो सर्च रैंकिंग में बहुत नीचे ही रह जाते हैं और आप ढूंढते रह जाते हो लेकिन नहीं आता है। तो बहुत सारे मेथड है, किसी सोशल नेटवर्किंग पे साइट पे शेयर करके भी इमेजेस को गूगल सर्च में लाया जा सकता है। लेकिन आज जो मैं मेथड बताने वाला हूँ, मैं आपको गूगल ड्राइव की सहायता से बताऊंगा, यानी कि गूगल ड्राइव की सहायता से कैसे आप अपने फ़ोटो को डायरेक्टली गूगल सर्च इंजन में लाएं। जैसे कि गूगल में जब आप अपने फ़ोटो को सर्च करोगे तो कैसे वो रैंकिंग करे, कैसे आपका जो फ़ोटो है गूगल सर्च में आए। आज के इस वीडियो में उसी टॉपिक पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज का ये वीडियो।
इस वीडियो में हम आगे बढ़े उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप देख पाओ हमारी वीडियो सबसे पहले।
ओके, तो जैसे कि आप चाहते हो कि आपका जो इमेजेस है, आपका जो फोटोज़ वगैरह है वो कैसे गूगल सर्च इंजन में रैंकिंग में आए। जैसे कि आप गूगल सर्च इंजन में कोई भी इमेजेस को सर्च करो तो डायरेक्ट गूगल सर्च इंजन में आए। तो उसके लिए मैं यहाँ पे कुछ एग्जांपल देने वाला हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ अपने चैनल का नेम और यहाँ पे एंटर प्रेस करता हूँ, तो यहाँ पे मैं जब इमेजेस में जाता हूँ तो यहाँ पे आप देखोगे कि बहुत सारे इमेजेस खोलकर आ जाते हैं, जिसमें मेरे चैनल का लोगो वगैरह या फिर बहुत सारे इमेजेस जो कि मेरे चैनल का ही इमेजेस वगैरह है, तो सभी इमेजेस यहाँ पे शो करते हैं। जैसे कि मैं इस image को यहाँ पे ओपन करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो Kuch Bhi Sikho होम फेसबुक, यानी कि जो image है वो फेसबुक से आया हुआ है। और यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हो कि ये image कहाँ से आया हुआ है। तो कैसे हम image को रैंक करते हैं, इस तरह से कैसे गूगल सर्च में image को लाते हैं, आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आपको अपने image का एस ई ओ करना होगा, यानी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के लिए आपके अपने इमेजेस के कीवर्ड वगैरह को चेंज करना होगा अच्छे से रैंकिंग के लिए। तो उसके लिए सबसे पहले तो आपको अपने image को ओपन करना है यहाँ से, और जहाँ पे आपका image है वहाँ पे जाना है और इस image पे यहाँ पे राइट क्लिक करना है और प्रॉपर्टीज़ में जाना है और यहाँ पे डिटेल्स में जाना है और डिटेल्स में जाने के बाद image के टाइटल चेंज करने हैं। फॉर एग्जांपल Kuch Bhi Sikho, जो कि मेरे चैनल का नेम है, सब्जेक्ट जो सब्जेक्ट है वो दे सकते हो यहाँ पे यूट्यूब चैनल, या फिर जो भी आप सब्जेक्ट देना चाहते हो वो सब्जेक्ट यहाँ पे दे सकते हो। यहाँ पे स्टार रेटिंग दे सकते हो। उसी तरह से टैग, टैग में आप जो भी टैग देना चाहते हो, जितना भी टैग आप चाहो देना उतना टैग दे सकते हो। फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे गूगल image Kuch Bhi Sikho लोगो, तो इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हो यूट्यूब चैनल Kuch Bhi Sikho. तो इस तरह से आप और टैग वगैरह भी दे सकते हो। कमेंट में जो भी कमेंट देना है वो कमेंट आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो। मैं यहाँ पे कोई भी कमेंट नहीं देना चाहता हूँ फिलहाल, तो मैं अपने चैनल का नेम ही देने वाला हूँ। और इसी तरह से ऑथर्स वगैरह, यानी कि जो भी आपको डिटेल्स देना है वो सभी डिटेल्स यहाँ पे आप दे सकते हो।
यानी कि जो भी टोटल डिटेल्स है यहाँ पे सभी डिटेल्स को यहाँ पे आप फिलअप कर सकते हो। बहुत सारे डिटेल्स यहाँ पे फिलअप करने के ऑप्शंस आपको मिलते हैं। फिलहाल तो मैंने इतने सारे डिटेल्स को फिलअप कर दिया है और यहाँ पे मैं अप्लाई करूँगा और यहाँ से ओके कर दूँगा। और उसके बाद इस image को मैं गूगल पे अपलोड करना चाहता हूँ, तो उसके लिए सबसे पहले तो यहाँ से किसी ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए और ऊपर सर्च कीजिए गूगल डॉट कॉम और एंटर प्रेस कर दीजिए। डायरेक्ट से गूगल सर्च पर लेकर जाएगा और यहाँ से साइन इन कर लेना है। आपको ध्यान देना है कि मैं जो मेथड बताने वाला हूँ आपको गूगल ड्राइव के सहायता से बताऊंगा। और आप चाहो तो इमेजेस को किसी भी सोशल नेटवर्किंग साइट जैसे कि फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन वगैरह पे भी शेयर कर सकते हो, पब्लिकली शेयर कर सकते हो। और जब आप पब्लिकली शेयर करोगे तो सभी इमेजेस गूगल सर्च में रैंकिंग में आ जाएंगे। यहाँ पे मैं साइन इन करता हूँ, ओके। और उसके बाद यहाँ से किसी भी जीमेल अकाउंट को यहाँ से ओपन कर सकते हो आप, ओके। और उसके बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है, यहाँ से ड्राइव में जाना है। ड्राइव में जाने के बाद यहाँ पे उस image को अपलोड करना है, तो उसके लिए यहाँ पे राइट क्लिक करना है और यहाँ से अपलोड फाइल्स पे आपको क्लिक कर देना है। और उसके बाद यहाँ से उस image को जहाँ पे आपने image को डाला हुआ है उस image को यहाँ पे अपलोड करना है, यानी कि गूगल ड्राइव में आपको अपलोड करना है। ओके, थोड़ा सा वेट आपको यहाँ पे कर लेना है, स्टार्टिंग अपलोड। ओके, तो आपका जो लोगो है यहाँ पे अपलोड हो चुका है, तो यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे शेयर पे आपको क्लिक कर देना है। शेयर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ ऑप्शंस मिलते हैं, अगर ऑप्शन नहीं मिलते तो आप एडवांस में भी जा सकते हो। एडवांस में जाने के बाद यहाँ पे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे, यहाँ पे चेंज पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हो on public on the web, anyone on the internet can find and access, no sign in required, यानी कि बिना साइन इन किए हुए जो आपका image है वो इंटरनेट पे अपलोड हो जाएगा। आप इसे सर्च कर सकते हो, इसे फाइंड कर सकते हो बहुत ही आसानी से। और उसके बाद यहाँ से सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे जैसे ही क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पे डन करना है और उसके बाद ये जो लोगो है डायरेक्ट से इंटरनेट पे अपलोड हो जाता है, पब्लिकली अपलोड हो जाता है। और कुछ दिनों के बाद, कुछ महीनों के बाद, या फिर कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ साल भी लग जाते हैं, यानी कि जब आपका जो कीवर्ड आपने डाला हुआ है, जैसे कि मैंने Kuch Bhi Sikho डाला है, तो उस पर अगर कंपटीशन ज़्यादा हुआ है, जैसे कि आप अपना नेम यूज़ करते हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप सलमान खान यूज़ करते हो, सलमान खान में तो आपका रैंकिंग न के बराबर आने के चांसेस रहते हैं। अगर रैंकिंग में आते हो तो काफ़ी नीचे ही रैंकिंग आएंगे, यानी कि जिस कीवर्ड पे कंपटीशन तगड़ा होगा उस इमेजेस को सर्च रैंकिंग में आने में काफ़ी समय लग जाते हैं। कभी-कभी वो सर्च रैंकिंग में इतने नीचे आते हैं कि आप सर्च करते रह जाओगे और वो इमेजेस वगैरह मिलेंगे ही नहीं। और अगर आपके कीवर्ड में, जैसे कि आपका जो नेम है उस नेम पे कंपटीशन कम हुआ, जैसे कि मैंने यहाँ पे Kuch Bhi Sikho डाला और इस पे कंपटीशन कम हुआ, तो ये जो image है वो डायरेक्ट से गूगल सर्च में आ जाएंगे। जैसा कि यहाँ पे आप सर्च करके देख सकते हो।
Kuch Bhi Sikho, और उसके बाद यहाँ पे इमेजेस पे जाते हो तो यहाँ पे देख सकते हो जैसे कि ये image आया हुआ है फेसबुक से, उसी तरह से image आया हुआ है पिंटरेस्ट से। और जो मैंने अभी अभी image डाला है इसे रैंकिंग करने में कुछ समय लगेंगे, यानी कि ऐसा नहीं कि अभी ही आपने image को अपलोड किया, अभी ही पब्लिकली किया और डायरेक्ट से आपका जो image है वो आ जाएंगे। इसमें सप्ताह भर लग जाते हैं, महीने लग जाते हैं और कभी-कभी तो सालों लग जाते हैं। तो इस image को रैंकिंग करने में काफ़ी समय लगते हैं। तो मैंने जो मेथड बताया है गूगल ड्राइव के साथ ऐसा बताया कि कैसे आप image को डायरेक्टली और इंटरनेट पे, अ, सर्च रैंकिंग कैसे दे सकते हो। और ये तो काफ़ी सिंपल वे था। अगर आप चाहते हो इस इमेजेस को किसी और माध्यम से इंटरनेट पे अपलोड करना है तो बहुत सारे रास्ते हैं, जैसे कि किसी भी सोशल नेटवर्किंग साइट का सहारा ले सकते हो, जैसे कि और फेसबुक पेज वगैरह हो गया, फेसबुक अकाउंट वगैरह हो गया, या फिर पिंटरेस्ट हो गया, ट्विटर हो गया, लिंक्डइन हो गया, या फिर बहुत सारे जैसे साइट है, जैसे कि और किसी वेबसाइट वगैरह पे लोगो वगैरह को अपलोड करते हो तो वो सभी इमेजेस रैंकिंग करते हैं जब आप उस लोगों को, उस इमेजेस को पब्लिकली शेयर करते हो, पब्लिकली अपलोड करते हो। तो I hope कि आप समझे होंगे कि कैसे हम अपने इमेजेस को गूगल पे अपलोड करते हैं, कैसे उसे सर्च रैंकिंग देते हैं। तो I hope कि काफ़ी आसानी से समझे होंगे। तो इस तरह के और भी इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो लेकर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.